हरे कृष्णा। क्या एकादशी आज है या एकादशी कल है या एकादशी कल थी? तो बहुत सारे जो भक्त लोग हैं, मुझ जैसे जो भक्त लोग हैं, वो कंफ्यूज हो जाते हैं कि एकादशी कब की है। क्योंकि कोई संत बोलता है छः तारीख की है, कोई बोलता है पाँच तारीख की, कोई बोलता है चार तारीख की थी। तो ऐसे में हम क्या करें? तो सबसे बढ़िया रास्ता ये है कि हम फुल मून डे देखें, जो पूर्णिमासी होती है, पूर्णमासी से ग्यारहवा दिन, ग्यारह एकादशी मतलब होता है ग्यारहवा दिन। अगर पूर्णमासी से जो ग्यारहवा दिन है उसके सनराइज से दो घंटे पहले से एकादशी स्टार्ट हो जाती है वैष्णवों के अनुसार। तो हमें एकादशी मनाने की बहुत प्राथमिकता दी जाती है, जो भी भगवान की कृष्ण भक्ति की तरफ आगे बढ़ना चाहते हैं। इसलिए एकादशी हमें ज़रूर मनानी चाहिए। और एकादशी के दिन ग्रेन्स नहीं खाने चाहिए। ग्रेन्स मतलब जो जैसे चावल हुए, जितने भी ग्रेन्स में आते हैं, जितने भी पार्टिकल्स जो आते हैं, पल्सेस हुई, दाल वगैरह, ये हमें नहीं खाने चाहिए। हमें फल लेने चाहिए और जो जितने भी हैं थोड़ा सा जूस ले सकते हैं हम किसी प्रकार का एकादशी वाले दिन। तो इस तरह हमें फलाहार करना चाहिए। अब चाहे एक आप एकादशी, महाद्वादशी को अगर आप एकादशी बना रहे हैं तो उसको एकादशी ना बोलिए। ऐसे भक्तों में कन्फ्यूज़न पैदा हो जाते हैं। आप बोलिए मैं महाद्वादशी बना रहा हूँ, एकादशी बनाने हम एकादशी नहीं बना रहे, हम महाद्वादशी बना रहे हैं। लेकिन महाद्वादशी को आप एकादशी नहीं बोल सकते। एकादशी की तिथि तो एक ही है, तिथि अलग अलग नहीं हो सकती। चंद्रमा से ग्यारहवा दिन एक ही बार आएगा, वो द्वादशी द्वादशी को अगर आप एकादशी बोल रहे हैं तो आप ये मत बोलिए कि आप एकादशी बना रहे हैं, उसको आप द्वादशी बनाइए। और लेकिन चैतन्य महाप्रभु ने साफ साफ बोला है कि एकादशी के दिन अन्न ना खाएं, ग्रेन्स ना खाएं, क्योंकि हाँ इसमें क्या होता है, ग्रेन्स के अंदर जो है एक तरह से सिंफुल एक्टिविटीज़ अक्यूमुलेट हो जाती हैं। और हमारे पद्म पुराण में कहा गया है, स्कंद पुराण में कहा गया है कि ब्रह्म हत्या के बराबर पाप लगता है। आपने अपने रिलेटिव्स को मार दिया, मदर को मार दिया, ब्रदर को मार दिया, उसके बराबर का पाप लगता है। तो हम साइंटिफिकली भी देखें तो मूनलाइट जो सनलाइट जो है वो वेजिटेशन को अफेक्ट करती है। फोटोसिंथेसिस होता है, लाइट फेस होता है, डार्क फेस होता है। हमारे वेदों में भी वर्णित है कि मूनलाइट से ही औषधियों को एक तरह से उनकी जो औषधियों की कैपेसिटी है वो इंक्रीज़ होती है मूनलाइट से। तो मूनलाइट की बहुत इफेक्ट है वेजिटेशन पे। तो लेकिन एकादशी के दिन एक तरह से नेगेटिव एनर्जी ग्रेन्स में एक्यूमुलेट होती है। अब वो कैसे है वो साइंटिफिक रिसर्च इस समय नहीं हुई है, लेकिन हम अगर वेदों की बात माने तो आज के दिन हमें ग्रेन्स बिल्कुल नहीं खाने चाहिए एकादशी वाले दिन, जो आज की तिथि है। तो हमें एकादशी में अगर हम ग्रेन्स नहीं खाएंगे तो बहुत सारे जो पाप है या नेगेटिव एनर्जीज को आप बोल सकते हैं, लेकिन वास्तव में वो पाप ही होते हैं। जब हमें शास्त्र जब बोल रहे हैं, जो बता रहे हैं हमको, जो ज्ञान दे रहे हैं, हमें उनकी बात ही माननी चाहिए। तो जो पाप हमारे एक्यूमुलेट होते हैं और हमारे बाधा लाते हैं हमारी आध्यात्मिक उन्नति में। और चंद्रमा को हमारे शास्त्रों में मन को कंट्रोल करने की डीटी बताया गया है।
तो ये मेरा प्रैक्टिकल भी एक्सपीरियंस है कि मैं जब भी चैंटिंग, अभी तो मैं थोड़ा सा अपडेटेड रहता हूँ, और इससे पहले मैं क्या करता था कि जब भी चैंटिंग करता हूँ तो एकदम मेरी चैंटिंग जिस दिन स्मूथली स्टार्ट होती थी, एकदम स्मूथ होती थी, बिना मन मुझे उसमें थोड़ा सा विघ्न पैदा नहीं करता था। तो मैं क्या करता था, चेक कर लेता था, मुझे समझ में आता था कि आज या कल में एकादशी आने वाली है, और मैं डेट चेक करता तो वास्तव में होती थी। तो आप ऐसा पाएंगे कि एकादशी वाले दिन हमारा जो मन है एक दूसरे दिनों के बनस्पत एकदम वातानुकूलित होता है, एकदम स्टेबल होता है। तो उस समय हम भगवान की तरफ और ज़्यादा फोकस कर सकते हैं, कृष्ण भक्ति की तरफ और ज़्यादा फोकस कर सकते हैं। और जैसे सनलाइट हमारे पीनियल ग्लैंड को अफेक्ट करती है, वैसे ही मूनलाइट हमारे जो है बहुत सारे हार्मोन्स को इफ़ेक्ट करती है, हमें पता नहीं चलता। सेरोटोनिन हार्मोन है, मोनोअमीन्स हार्मोन है, जो हमारी मानसिक स्थिति को कंट्रोल करते हैं। तो हो सकता है कि मून लाइट्स उनको अफेक्ट करती हो, क्योंकि वास्तव में ऐसा होता है। तो इसलिए हमें जो शास्त्र बता रहे हैं उनकी बातों को मानना चाहिए। और यदि कन्फ्यूज़न है कि हम महाद्वादशी बनाएं या एकादशी बनाएं, तो आप दोनों को बनाइए, बेस्ट वो है। अगर आप व्रत नहीं कर सकते तो एटलीस्ट ग्रेन्स एकादशी वाले दिन नहीं खाना चाहिए, चाहे कुछ भी हो जाए, क्योंकि चैतन्य महाप्रभु का यही आदेश है। अगर हम एकादशी वाले दिन ग्रेन्स खा रहे हैं तो हम वास्तव में सिर्फ पाप खा रहे हैं। आप महाद्वादशी को भी बनाइए, एकादशी को भी बनाइए, दोनों के पुण्य का लाभ उठाइए और भगवत भक्ति में आगे बढ़िए। हरे कृष्णा।